नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण चावड़ा। मेरे YouTube channel life with PC में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं इम्यून सिस्टम कैसे बढ़ाई जाए और इम्यून सिस्टम हमारी लाइफस्टाइल और ख़ास करके इस टाइम में जब कोरोना का ये संकट चल रहा है तो क्यों इतना महत्व रखती है। रोग प्रतिकारक शक्ति लोगों के एज के हिसाब से, उनके रहन सहन के हिसाब से और कई दूसरे आयामों पर निर्भर करती है। लेकिन यहाँ पे अभी जो कोरोना का जो ये काल चल रहा है तो हमने देखा है इसका कोई अभी इलाज नहीं है। इसमें वही लोग ठीक होकर घर पे आ जाते हैं जिनका इम्यून सिस्टम बेहतर है, और ज़्यादातर जो ओल्ड एज है सिक्सटी प्लस वो इसमें मौत के चपेट में आ जाते हैं। इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे चार पॉइंट अपने इस वीडियो में निर्धारित किए हैं। सबसे पहली बात आएगी स्ट्रेस की। स्ट्रेस यानी कि अगर हम तनाव लेते हैं तो उसका इफेक्ट हमारे इम्यून सिस्टम पर होता है। आप अभी ऐसी एक्टिविटी कीजिए जिसमें आपको स्ट्रेस ना मिले। स्ट्रेस, तनाव की वजह से हमारे जो डब्ल्यू बी सी यानी कि वाइट ब्लड सेल है, उनका जो प्रोड्यूसन होता है वो कम हो जाता है। या कहे तो डब्ल्यू बी सी जो होते हैं वाइट ब्लड सेल, उनका जो उत्पादन है उस पर इफेक्ट होता है। मैं ये कहना चाहूँगा स्ट्रेस अभी इस टाइम पे जितना हो सके उतना रिड्यूस कीजिए। मैं ये नहीं कहता कि हंड्रेड परसेंट आप स्ट्रेस को ख़त्म कर दीजिए, वो तो नामुमकिन है, क्योंकि इस लाइफ में हमारे लिए वो एक हमारा लाइफ का पहलू है। दूसरी बात, इनफ स्लीप यानी कि आपकी नींद। नींद की अगर बात करें तो एक तंदुरुस्त व्यक्ति को सात से आठ घंटे तक सोना चाहिए। सोने से क्या होता है, हमारी जो बॉडी है उसमें एक प्रोसीजर होता है जिसकी वजह से जो हमारा रोग प्रतिकारक शक्ति है, लड़ने का जो तरीका है बॉडी का, वो उस टाइम पे जब आप 24 आवर काम करते हैं, चौबीस घंटे में सात आठ घंटे अगर आप सोते हो तो उस टाइम पे आपकी बॉडी में वो एक प्रोसीजर होता है जो अपने आप को बॉडी रिपेयर करती है या रीजनरेट करती है। तीसरी बात आती है फूड। फूड में क्या है, जैसे कि विटामिन सी आपको आंवला, नींबू, नारंगी इन सब से मिलता है, और विटामिन डी जो सन से हमें मिलता है। और दूसरी बात, खूब पानी पीना चाहिए। ऐसे कुछ आयुर्वेदिक खास करके उपचार भी हम कर सकते हैं, जैसे हल्दी का सेवन आप कीजिए दूध में डाल के। और दूसरी बात कि जैसे कि कुछ ऐसे खुराक लीजिए जिससे आप इम्यून सिस्टम को बढ़ा सके। जैसे कि हमारी बॉडी में खुराक ही सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है। लास्ट में जो चौथी बात वो है एक्सरसाइज। घर पे आप अभी जैसे कि जिम तो जाते नहीं हो, लेकिन सूक्ष्म व्यायाम, योगा, आसन ऐसा कुछ कीजिए। इनसे क्या होता है, हमारी बॉडी में इम्यून सिस्टम बढ़ता है।
आपका ये कोरोना का जो पीरियड चल रहा है उसमें इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए आप खाना तो खाते हैं, लेकिन एक्सरसाइज या कोई गेम अगर इंडोर होता है तो उसकी वजह से आपका खाना हजम हो जाता है। तो आपको बढ़िया रहेगा ये चार पॉइंट पे आप ध्यान दें। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ अभी ऐसा काम आपके जीवन में आए ऐसी बातें बता सकूं। ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले बेहतर वीडियो में आप तक पहुंचा सकूं। Thank you very much.